ओम शांति। 29 जून 2023 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे मम्मा बाबा को फॉलो कर मात पिता समान तख्त नशीन बनना है, अर्थात सूर्यवंशी बनने का पुरुषार्थ करना है। सूर्यवंशी बनने के लिए आज हम अटेंशन देंगे श्रीमत के ऊपर, रूहानी यात्रा के ऊपर और सेवा के ऊपर। आज की मुरली में बाबा ने श्रीमत दी, पुरुषार्थ करते करते माया से हार नहीं खानी है। फिर बाबा ने कहा, ऐसा कोई कर्म नहीं करना जो सतगुरु की निंदा करा दे। बाबा ने आज की मुरली में श्रीमत दी, जितना याद में रहेंगे उतना आज्ञाकारी बनेंगे, वफादार बनेंगे और पवित्र बनते जाएंगे। बाबा ने आज 100 मार्क्स लेने की श्रीमत दी, 100 मार्क्स होंगे तो ही नंबर 1 तखत नशीन बनेंगे, अर्थात माता पिता को फॉलो कर सूर्यवंशी राजाई में आने के लायक बनेंगे। तो आज इन बातों को जो बाबा ने डायरेक्शंस दी हैं अटेंशन में देंगे। दूसरा है निरंतर याद। निरंतर याद अर्थात रूहानी यात्रा। ये रूहानी यात्रा बुद्धि की यात्रा है, तो बुद्धि से परम धाम में जाना है। तो चलते फिरते, उठते बैठते, कर्म करते आज बाप की याद में रहना है। बाबा ने कहा जब तक ये शरीर है तब तक बाप की याद रहे। तो आज बाबा की महिमा स्मृति में कर्म करते रहे कि बाबा तो बीज रूप है, रचता है, ज्ञान का सागर है, पतित पावन है। तो बाबा की महिमा, बाबा से होने वाली प्राप्तियों को स्मृति में रखते रखेंगे कर्म करते हुए। दूसरी विधि बताई, बाबा की निरंतर याद तभी रह सकती है अगर देह के भान से मुक्त होंगे, देह के संबंधों के मोह से उपराम होंगे, तभी बाबा निरंतर याद रह सकता है। इसलिए बाबा ने कहा देह देह के सर्व संबंधों को भूल मुझे याद करो। तो देह के भान को भूलने के लिए देही का बार बार अभ्यास करना है। मैं आत्मा वास्तव में अशरीरी हूँ, इस शरीर में पाठ बजाने के लिए आई हूँ। मैं आत्मा ही ज्ञान को धारण करती हूँ, मैं आत्मा ही बैरिस्टर बनती हूँ। तो हर बात में आत्मा का अभ्यास करना है। मैं आत्मा परम धाम से आई हूँ, मैं आत्मा गर्भ में आकर के साकार शरीर धारण करती हूँ। तो आत्मा का चिंतन करते करते देही के भान, देही के भान मतलब आत्मा के ओरिजिनल गुणों को फिर कर्म में यूज करेंगे तो उस गुणदाता की याद स्वतः ही रहेगी। और देह के संबंधों को भूलने के लिए बाबा के साथ संबंधों का रस लेंगे। आज बाबा साजन, बाप, टीचर, सतगुरु के संबंध से हमारे साथ बात कर रहे हैं। साजन कहते हैं कि आप मेरा बनने के बाद मुझे कभी भी फारकती नहीं देना। सतगुरु कहते हैं मैं तुम्हें पावन बनाकर सूर्यवंशी राजाई देने आया हूँ। टीचर कहते हैं कि मैं तुम्हें राजयोग सिखाकर ये पढ़ाई पढ़ाकर बादशाही के लायक बनाता हूँ। और बाप के संबंध से बाबा हमें बेहद के सुख का वर्षा देते हैं। तो जब हम संबंध से प्राप्तियों को स्मृति में रखेंगे तो बाबा की याद तो निरंतर रहेगी। तो बाबा की याद निरंतर तभी रहेगी अगर हम माया से मुक्त होंगे। तो बाबा ने कहा सिमरन करते करते तुम विष्णु के गले का हार बन जाएंगे। तो सिमरन करते रहना है, अर्थात स्व का दर्शन बुद्धि, स्वदर्शन बुद्धि में फिरता रहे। ये स्वदर्शन चक्कर फिराने के लिए आज स्मृति में रखना है कि सतयुग में हम गोल्डन एजेड थे, हम सूर्यवंशी थे, हम सतो प्रधान थे। आत्मा ही सतो प्रधान, सतो रजो तमो में आती है। और त्रेता में हम सिल्वर एज में आ गए, तब क्षत्रिय घराने के बन गए। और द्वापर में भक्ति करते करते आत्मा की लाइट बुझा गई। फिर संगम पर बाबा आकर के हमें ऐसा कर्म सिखलाते हैं तो 21 जन्म हमें कर्म कूटने नहीं पड़ते। अर्थात बाबा हमें ऐसा कर्म सिखाते हैं जिससे आत्मा कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर लेती है, हमें पावन बनाते हैं और हमें पावन बना करके साथ ले जाते हैं। तो इसी तरह स्वदर्शन चक्र भी बुद्धि में फिरता रहे तो माया के चक्र से भी मुक्त रहेंगे और बाबा की याद भी निरंतर रहेगी। और फिर बाबा ने सेवा के लिए हमें अटेंशन दिलवाया कि 8 घंटा पांडव गवर्नमेंट की मदद करनी है, अर्थात सेवा में सहयोग देना है। जितना याद में रह करके विश्व की सेवा करेंगे, विश्व को पावन बनाएंगे। तो इसके लिए बाबा ने बताया सर्व शक्तियों को जो आत्मा के अंदर है, अन्य आत्माओं की सेवा में देना ही सच्ची सेवा है। परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, ड्रामा का राज समझाना है। और फिर बाबा ने आज हमें ये भी बताया है कि सतयुग से लेकर के हम संगम तक कैसे यात्रा करते हैं, अर्थात चौरासी जन्मों का राज बताया है। तो इसी तरह सारा दिन हम स्मृति में रहेंगे जब हम दिव्य बुद्धि के विमान में बैठकर तीनों लोकों की सैर करेंगे और बाबा की याद में रहेंगे। तो ये सारी स्मृतियाँ तभी रहेंगी अगर ये जो बाबा ने हमें टिप्स बताए हैं वो बुद्धि में रहेंगे। बुद्धि जितनी स्वच्छ होगी, जितना मन निर्मल होगा, जितनी रूहानी सेवा में बिजी रहेंगे, उतना ही हमारे संस्कारों में पवित्रता और हमारे आत्मा में शक्ति आती जाएगी। तो भविष्य में हम सूर्यवंशी राजाई के लायक बन जाएंगे। ओम शांति।